असलाम अलेकुम, तोड़े वियर गोईंग तो डिस्कस अबाउट मीजोमेरिक एफेक्ट सबसे पहले इसकी डाफिनेशन देखते हैं, बिस्मिलाहिर रॉह्मान रॉहीम, देख्ते हैं, इस इफेक्ट को रेजोनेंट्स या मीजोमेरिक एफेक्ट का नाम दिया जाता है, तो वो सिस्टम जिसके अंदर रेजोनेंस इनवोल्व नहीं होती, इसको समझने के लिए एक्जामपल लेते हैं, अमूनिया मॉलेक्यूल की, जिसके अंदर रेजोनेंस अबसंट है, क्योंकि कोई डिलोकलाइजेशन पोसिबल नहीं है, और यहाँ पर अंशेड पेरोफिल इसके वज़े से पोजिटिव चार्ज जबके बेंजीन रिंग के अंदर कार्बन नमबर 4 पे नेगिटिव चार्ज आ जाएगा, और इस टिक्रीज की वज़े से रिंग के अंदर चार्ज देंस्टी इंक्रीज कर गई है, नहीं टुग्रूब इलेक्ट्रों डिनेटिंग effect शो कर रहा है, दो तरह के groups exist करते हैं, electron donating groups जिनको positive answer show किया जाता है, electron withdrawing groups जिनको negative answer show किया जाता है electron donating group जो के electron दे देते हैं, ring के अंदर और delocalization को possible बनाते हैं ring के अंदर charge density को भी बढ़ा देते हैं, जैसे कि हमने anilene की case के अंदर देखा, जबकि electron with drawing group, electrons को benzene ring से अपनी तरफ केंच लेते हैं और ring के अंदर charge density को decrease कर देते हैं electron with drawing group को समझने के लिए हम लेते हैं example nitro benzene की जिसके अंदर nitro group highly electron with drawing effect शो करता है carbon number 1 और carbon number 2 पे जो pi bond है ये shift कर जाएगा nitrogen और carbon number 1 के दमयान और stability के लिए nitrogen और oxygen के दमयान जो pi bond है ये negative charge की सुरूत के अंदर oxygen atom पर move कर जाएगा that means के ring के अंदर carbon number 2 पे charge density decrease कर गई है यानि के nitro group, nitro benzene के अंदर electron withdrawing effect शो कर रहा है और mesomeric effect की वज़े से एक जगा पर charge increase कर गया और दूसरी जगा पर decrease कर गया do not forget to like, subscribe and share my channel